Hello and good evening all. आशा है आप सभी बहुत अच्छे होंगे और क्लास में जुड़ने का प्रयास कर रहे होंगे। कुछ बच्चे जो पहले से जुड़ जाते हैं, बहुत अच्छा लगता है, पंक्चुअल हैं वो टाइम के, समय के पाबंद। और मैं भी एवरीडे यही कोशिश करती हूँ कि समय से बिल्कुल एक मिनट भले पहले जुड़ जाऊँ, लेकिन लेट ना हूँ। हमको दो तीन मिनट वेट करना पड़ता है ताकि और भी हमारे साथ जो स्टूडेंट्स हैं वो जुड़ जाएं। और एवरीडे हमारे साथ कुछ नए स्टूडेंट्स जुड़ते हैं जिनके लिए मुझे कुछ चीज़ें रिपीट करनी पड़ती हैं। और सोनू जी गुड इवनिंग। जो जो आते जाएंगे हमारे ग्रुप में जुड़ते जाएंगे वो अपना थम्स अप शो करते जाएंगे। गुड इवनिंग जो भी जिसको विश करना है कर सकते हैं, जिससे मुझे पता चल जाएगा कि हाँ हमारे जो बच्चे हैं वो जुड़ रहे हैं हमारे साथ। तो fillerform से जुड़ने के बाद आप लोगों को फील हो रहा होगा कि आप में एक कॉन्फिडेंस डेवलप हुआ होगा, और अगर हम इस कॉन्फिडेंस को डेवलप करने में आपकी मदद कर पाए हैं तो ये इसके लिए हम भाग्यशाली हैं। और कई स्टूडेंट्स ऐसे हैं हमारे साथ जो बिल्कुल रेगुलर हैं, टाइम पर आते हैं, रोज़ आते हैं। और बहुत अच्छी बात है कि आप किसी भी काम को टाइमली करें, रेगुलर करें, तो आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। चार लाइनें आप लोगों के लिए बोलूँगी कि ज़िंदगी में टेंशन ही टेंशन है, फिर भी इन लबों पर मुस्कान है। ज़िंदगी में टेंशन ही टेंशन है, फिर भी इन लबों पर मुस्कान है, क्योंकि जीना जब हर हाल में है तो मुस्कुरा कर जीने में क्या नुकसान है। इसलिए जब भी कोई काम करें तो आपकी मुस्कुराहट नहीं खोनी चाहिए। हाँ, टेंशन तो होगी, हर नए काम में टेंशन तो होगी, बट जब आप उस काम को अपने हौसले से और अपनी मुस्कुराहट को रखते हुए, बरकरार रखते हुए करेंगे तो आपको काम में सफलता भी ज़रूर मिलेगी। और कोई भी नया काम करेंगे तो उसमें आपको एक अड़चन अक्सर देखने को मिलती है कि अरे हमने ये शुरू किया और देखो हमको इतनी प्रॉब्लम आ रही है। तो ये प्रॉब्लम जब तक नहीं आएगी तो आप उस काम को सीखेंगे कैसे? ये सीखने का एक स्टेप होता है। जब आप नई नई चीज़ें सीखते हैं तो उसमें आपको जो प्रॉब्लम आती है वही तो आप स्टेप को आगे बढ़ते हैं, तो वही उसी चीज़ को कहा जाता है सीखना। सब कुछ अगर आराम से हो जाए तो फिर सीखना क्या हुआ।
तो fillerform में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और मैं सोनाली आपकी EVS टीचर, और हमारी जो टाइमिंग है सिक्स टू सेवन पी एम की है। एवरी मंडे टू सैटरडे हमारी क्लासेस होती हैं। जो हमारे न्यू स्टूडेंट्स हैं उनके लिए मैं रेगुलर एक बार ये बात बता देती हूँ। आगे हम चलते हैं और देखते हैं कि हमारी सीटेट की जो टीम है, टीम मेंबर्स कौन-कौन हैं, हमारी क्लासेस की टाइमिंग क्या है। आ, Shaheen ji good evening, Rupali ji good evening, Sangeeta ji good evening, और, आ, वर्षा मैडम का जो टाइमिंग है, आ, वो है नाइन ए एम का, सोशल स्टडीज़ लेती हैं। चंद्रशेखर सर की टाइमिंग है टेन ए एम, मैथ्स की क्लास लेते हैं। सुखवंती मैम इंग्लिश की क्लास लेती हैं वन पी एम पे। रितु मैम सी डी पी की क्लास लेती हैं थ्री पी एम पे। आरती मैम हिंदी की क्लास लेती हैं टेन पी एम पे। और I am Sonali your EVS teacher, और our timing is six to seven P M. एक एक घंटे की आपकी क्लासेस होती हैं। और जो नए स्टूडेंट्स हैं उनके लिए मैं एक बार और रिपीट करवा देना चाहती हूँ कि वो हमारे डिस्क्रिप्शन पे जाएंगे और वहाँ पे आपको टेलीग्राम की जो लिंक मिलेगी उस पर क्लिक करके हमारे टेलीग्राम ग्रुप को आप ज्वाइन करिए। इससे आपको डे बाय डे जो भी इंफॉर्मेशन रहती है वो मिल जाएगी। भावेश जी का कहना है कि क्या मैं नेट के एग्ज़ाम में पास हो जाऊंगा, कल रिज़ल्ट आने वाला है। तो देखिए वो आपकी तैयारी पे डिपेंड करती है, मैंने आपको पढ़ाया नहीं है तो मैं कोई पंडित जी तो हूँ नहीं प्रेडिक्शन करने वाली, लेकिन अगर आपने अच्छे से पढ़ाई की है, लास्ट ईयर के question पेपर को फॉलो किया है, क्योंकि बहुत सारे question लास्ट ईयर के question पेपर को देखते हुए आते हैं, तो अगर उस तरह से आपने एक स्ट्रेटजी अपना करके और क्लासेस की हैं और तैयारी अपनी रखी है और एग्ज़ाम दिया है तो डेफिनेटली आप पास होंगे ही होंगे, उसमें कोई शक नहीं है। तो ऑल the best कि आप अच्छे नंबरों से पास हों। और आगे बढ़ते हैं, हमारी जो ये क्लास है ये पेपर वन एंड टू के लिए है, free classes हैं, आपको कोई चार्जेस नहीं देने हैं इसके लिए। Jyotsna ji and Mahi ji good evening. तो हम अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं, अब लेट नहीं करेंगे। हमारी आज की क्लास भी mcq की क्लास है और इसमें थोड़े से कुछ डिफरेंट क्वेश्चंस मैंने आज ऐड किए हैं। पेडागॉजी लगातार अभी चल ही रही थी हमारी, आज कुछ कंटेंट के question हैं, कुछ थोड़े डिफरेंट क्वेश्चंस भी हैं। मैप से रिलेटेड मैंने आपको बताया था कि कुछ मैप से रिलेटेड क्वेश्चंस भी आते हैं, तो आपको जो इंडिया का मैप है उसको भी ज़रूर फॉलो करके जाना है, है ना। तो इसके लिए आपको क्या करना है कि जो इंडिया का जो मैप है उसको एक बार अच्छे से आपको देखना है और स्टेट आपको देखना है कि कौन-कौन से स्टेट किसके साथ टच में है, ठीक है, उनका थोड़ा डायरेक्शन आपको देखना है। और अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको एक क्लास मैप के ऊपर कराऊं तो अगर आप सभी एग्री हों तो मैं एक दिन पूरा मैप के ऊपर ही पूरी एक क्लास करा दूँगी। वैसे मैप से एक या दो question आते हैं रिलेटेड टू मैप, ठीक है। तो जो एसएसटी पढ़ रहे होंगे उनको भी इसमें मिल ही रहा होगा सारा नॉलेज। तो फर्स्ट question हमारा है, which one of the following place is our country's cold desert, शीत मरुस्थल। फर्स्ट का आंसर ऑलमोस्ट सभी का बी आ रहा है आंसर, और इसका जो राइट आंसर है that is B, बिल्कुल सही आप लोगों ने बताया। लद्दाख जो है वो है शीत मरुस्थल। देखिए वैसे मरुस्थल तो जैसलमेर भी है और लद्दाख भी है, लेकिन यहाँ पे स्पेशली आपको देखना पड़ेगा कि question में क्या कहा गया है, शीत मरुस्थल की बात कही गई है ना। मरुस्थल तो है बट शीत मरुस्थल की बात कही है। तो ये छोटी छोटी क्वेश्चंस में आपको ध्यान देने वाली बातें हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट question पे। Question number two, which of the following makes a correct pair. कौन सा निम्नलिखित में से कौन सही युग्म बनाता है? नंबर टू करके आंसर करेंगे। असम बिहू, ओडिशा भरतनाट्यम, तमिलनाडु लावणी, कर्नाटका कथक। नंबर टू डाल के आंसर करेंगे। ये आपका लास्ट टॉपिक से है। आ, माही जी आज भी फटाफट कर रही हैं, लग रहा है कि माही जी को कोई बीट नहीं कर पाएगा। सबसे पहले माही जी का ही आंसर आता है। माही जी ने ए किया है, भावेश जी ने डी किया है, लेखनी जी ने ए किया है। लेखनी जी आपका नाम बहुत यूनिक नाम है, आज तक मैंने कभी नहीं सुना है किसी का, और बहुत ही प्यारा नाम है। मैंने अभी तक किसी का नाम लेखनी नहीं सुना है और बहुत ही प्यारा नाम है। कुंदन जी ने भी ए किया है, ज्योति जी ने ए किया है, okay. Most of the answer क्या है? ए है, और A is the right answer. Assam का जो डांस है वो है बिहू। बिहू डांस जो है असम से बिलोंग करता है, तो ये जोड़ी जो है बिल्कुल सही है। ओडिशा का जो डांस है वो है ओडिसी, तमिलनाडु का है भरतनाट्यम और कर्नाटका का है आपका कथकली, ठीक है।
तो ये आप लोगों को आई थिंक अब क्लियर हो गया होगा। ये मैंने आप लोग को डांस फॉर्म्स बताए थे, बहुत अच्छा था वो, आप जिन्होंने वीडियो नहीं देखी है वो ज़रूर वीडियो को देखेंगे। बहुत अच्छी क्लास हुई थी हमारी उस दिन की और बहुत सारे उसमें डांस फॉर्म्स के बारे में मैंने आप लोगों को क्लियर बताया था। उसमें हमारे जो डांस फॉर्म है कुछ जो है हमारे एट जो है हमारे क्लासिकल डांस हैं और फोक डांस जो अबव फोर्टी हैं, जिनमें से जो मेन मेन जिनसे पूछा जाता है question उनको मैंने उसमें ऐड किया था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। Khejri tree are mainly found in, Khejri के पेड़ मुख्य रूप से पाए जाते हैं कैसे जगहों पे, मतलब परिस्थितियाँ कैसी होंगी वहाँ पे? Hot and humid, cool and dry, moderate और हॉट एंड ड्राई, मतलब गर्म और आर्द्र, ठंडी और शुष्क, मध्यम स्थिति, गर्म और शुष्क। थर्ड नंबर करके इसका आंसर करेंगे। कुंदन जी का आंसर आया है बी। आराम से पढ़िए, ध्यान से पढ़ के समझ के तब करिए। इसके बारे में मैंने आप लोगों को बहुत बार बताया है और खेजड़ी ट्री से question भी बहुत आते हैं, अलग-अलग तरह से घुमा घुमा कर क्वेश्चंस आते हैं। भावेश जी का आंसर डी आ रहा है, स्वाति जी का भी डी आ रहा है और शालिनी जी जो हैं उन्होंने जेड आंसर किया। जेड तो ऑप्शन में नहीं है, लेकिन जेड भी आंसर कर रहे हैं लोग, जेड तो ऑप्शन में ही नहीं है। कुछ का ए और कुछ का डी, डी और ए में जो है वो थोड़ा कंफ्यूजन है, मतलब फर्स्ट एंड फोर्थ में थोड़ा कंफ्यूजन है, वो भी मैं आप लोगों को बिल्कुल क्लियर कर दूंगी, टेंशन की कोई बात नहीं है। इसका जो राइट आंसर है वो है हॉट एंड ड्राई कंडीशन, क्योंकि देखिए खेजड़ी का जो ट्री है मैंने हमेशा आपको बताया, इट्स ओके शालिनी जी कोई बात नहीं। तो खेजड़ी ट्री के बारे में हमेशा जब मैं आपको पढ़ाती हूँ तो उसको मैं बताई हूँ कि ये राजस्थान में पाया जाता है। बेसिकली राजस्थान का जो है इसको वहाँ का कल्प वृक्ष कहा जाता है। कल्प वृक्ष वो होता है जहाँ जिस पेड़ के नीचे आप खड़े होकर जो मांगते हैं आपको मिल जाता है, इस तरह से कहा जाता है। तो ये जो खेजड़ी का जो ट्री होता है, एक बार रिपीट कर देती हूँ, इससे और भी रिलेटेड question आते हैं। जो खेजड़ी ट्री है उसके पत्ते जो हैं वो खाने के काम में भी आते हैं और उसकी जो छाल होती है, जो उसकी बार्क होती है पेड़ों की, उससे दवा बनाई जाती है और जो उसके तने होते हैं, जो उसकी लकड़ियाँ होती हैं, वो भी इस तरह की लकड़ियाँ होती हैं कि उसमें कीड़े नहीं लगते, मतलब फर्नीचर बनाने के यूज़ में वो आ सकती हैं। और इजीली वो इतनी गर्म जगह में सर्वाइव करता है, क्योंकि ये बेसिकली जो राजस्थान है वहाँ का इसको कल्प वृक्ष कहा जाता है, तो राजस्थान में बेसिकली ये पाया जाता है। और आपको ये ध्यान देना है कि राजस्थान में अगर पाया जाता है तो वहाँ की जो एटमॉस्फेयर होगी, वहाँ का जो आ, मौसम होगा वो किस तरह का है, वहाँ गर्म है और शुष्क है। शुष्क मतलब सूखा मौसम है, है ना, कोई भी चीज़ सूखी सूखी सी रहेगी वहाँ पे। और फर्स्ट कई लोगों ने जो किया है कि गर्म तो किया है वो तो ठीक है, लेकिन आर्द्र का मतलब होता है नमी बनी हुई रहती है। जैसे जहाँ पे बहुत बारिश होती है वहाँ आप देखेंगे कि ह्यूमिडिटी बहुत रहती है, गर्मी बहुत होती है, उमस होती है, लेकिन वहाँ पे आ, क्या होता है, आ, नमी भी बहुत होती है। तो आप मरुस्थल में नमी की उम्मीद तो नहीं कर सकते, तो इसलिए आंसर इसका क्या होगा, गर्म एवं शुष्क स्थिति। आगे बढ़ते हैं, कोई किसी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? अगर कोई भी दिक्कत होती है तो प्लीज़ ज़रूर पूछेंगे आप लोग, ठीक है। तो ये बिल्कुल मैंने अच्छे से आप लोगों को क्लियर भी कर दिया है, और इसी कारण से हमारे थर्टी थर्टी क्वेश्चंस नहीं हो पाते हैं, क्योंकि मैं कभी भी जो है क्वांटिटी में विश्वास नहीं करती हूँ, मैं हमेशा क्वालिटी में ही विश्वास करती हूँ। भले मैं कम पढ़ाऊँ, लेकिन जो पढ़ाऊँ वो आपके समझ में आना चाहिए। मैं चाहूँ तो यहाँ thirty thirty question, forty forty question आपको एक घंटे में करा सकती हूँ, लेकिन जब आपको वो समझ में ही नहीं आएगा उसका कॉन्सेप्ट, तो उतने क्वेश्चंस कराने का कोई मतलब नहीं है। इसलिए मैं बेसिकली ट्वेंटी क्वेश्चंस ही आप लोगों को कराती हूँ। लेकिन ये थर्टी थर्टी का मतलब ये हुआ कि इसमें इस question के साथ साथ मैं आप लोगों को हर question के साथ एक आध question और बता देती हूँ। इसलिए हमारा जो टॉपिक होता है ऊपर का जो आप थंबनेल देखते हैं दैट इज़ थर्टी थर्टी, मतलब हम इन ट्वेंटी question के अंदर भी और कई question क्रिएट कर सकते हैं, वो मैं आप लोगों को बताती हूँ। इसमें हमेशा जितने लिखे हैं वही question आप सॉल्व नहीं करते, ठीक है। तो question में ये भी पूछा जा सकता है कि राजस्थान का कल्प वृक्ष किसे कहा जाता है, तो खेजड़ी ट्री को कहा जाता है। एक question और बनता है आपका, खेजड़ी ट्री की जो छाल होते हैं उससे क्या बनती है, तो उससे दवा बनती है। ये एक और question आपका हो जाता है। तो इस तरह से कई question एक question के अंदर से और भी बन जाते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट question इज मणि, कोई मणि नाम का बच्चा है, अपनी कक्षा पाँच EVS कक्षा में अक्सर जांच और कल्पनाशील प्रश्न पूछती है। ऐसा करके वह सुधार करना चाहती है। क्या सुधार करना चाहती है? Mani frequently ask probing and imaginative question. Imagine कर रही है, कल्पनाशील प्रश्न पूछ रही है इन हर क्लास। तो by doing so she aim at, क्या वो इम्प्रूव करना चाहती, क्या सुधार करना चाहती है?
तो इसमें कल्पना की बात कही गई है। ये आपको आंसर में आ, मतलब जो question है आपको question की भाषा को समझना होगा कि इसमें क्या कहा गया है। कल्पनाशील प्रश्न पूछती है, इसकी बात की गई है। कल्पना आप कहाँ से करते हैं? कोई भी चीज़ की आप कल्पना कैसे करते हैं? उस चीज़ को थोड़ा समझिए, कोशिश करिए उस चीज़ को समझने की कि मैंने अंडरलाइन क्यों किया है इस पर। मिक्स आंसर भी आ रहे हैं, बी है, ए है, डी भी है। देखिए अवलोकन, इसको अब मैं क्लियर करती हूँ आप लोगों को। अवलोकन तब होगा जब हम कोई काम को करवाएँगे, ठीक है, कोई प्रोजेक्ट करवाते हैं, किसी तरह का आ, कहीं घूमने लेकर के जाते हैं, तो वहाँ पे क्या होगा, वो अवलोकन करेगा उस चीज़ का। लेकिन यहाँ पे कल्पनाशील प्रश्न पूछा जा रहा है। भावनात्मक रूप से हम कब होंगे, जुड़ेंगे? जब हमारे अंतर मन से वो चीज़ें जुड़ जाएँगी, ठीक है। सुनने का कौशल तब आएगा जब कोई डेफिनेशन, कोई व्याख्या की जाएगी, तब सुनने का कौशल भी बढ़ेगा। लेकिन सोच कौशल की बात यहाँ पे आएगी, क्यों? क्योंकि यहाँ कल्पना की बात कर रही, करी जा रही है। तो कल्पना हम सोच से ही तो डेवलप करते हैं, जो हम सोचते हैं वही तो हमारी कल्पना है। तो हमारी थिंकिंग स्किल जो है वो डेवलप होगी, ये आपको समझना है। मैंने इसलिए वहाँ पे अंडरलाइन किया है कल्पनाशील। कल्पना कब करते हैं हम? सोचते हैं, वो हमारी कल्पना होती है कि काश हमने इस टाइम अच्छा पढ़ा होता तो आज हम डॉक्टर बन जाते। ये हमारी सोच है, हमारी इमेजिनेशन है। जब हम बचपन में होते हैं तो बहुत तरह की इमेजिनेशन करते हैं। कभी-कभी आप छोटे बच्चों से पूछिएगा, जब आप पढ़ाएँगे स्कूल में तो आप उनसे पूछिए, आप एक महीने आप पूछिए कि भाई आप आज उससे पूछ रहे हैं कि आप बड़े होकर क्या बनना चाहते हो, वो बच्चा कहेगा कि मैं तो पुलिस फोर्स में ज्वाइन करना चाहता हूँ। आप एक महीने बाद उससे पूछिए, तब तक उसकी सोच चेंज हो जाएगी। कई बच्चे ऐसे होते हैं, वो बोलेगा कि मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ। आप दो महीने बाद फिर पूछिए, वो बोलेगा मैं इंजीनियर बनना चाहता हूँ। तो बच्चों में क्या होता है, हमेशा वो कल्पना करते हैं। कभी वो किसी पुलिस ऑफिसर को देखते हैं तो उनको अच्छा लगता है तो वो पुलिस ऑफिसर बनना चाहते हैं। कभी वो किसी पॉलिटिकल व्यक्ति को देखते हैं तो उनको लगता है कि अरे हम नेता बन जाए तो बड़ा मजा आएगा। तो ये क्या होता है, हमेशा वो सोचते हैं, उनकी जो कल्पनाशीलता है वो कहाँ से होगी, सोच कौशल डेवलप होगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
Next question is the common element which is present in both carbohydrate and protein. देखिए प्रोटीन में और कार्बोहाइड्रेट दोनों में ही ये सामान्य तत्व मौजूद होता है। ये थोड़ा सा आपको टेक्निकल है, इसको याद करना पड़ेगा। फिफ्थ नंबर डाल करके आंसर करिएगा। कोई बात नहीं गुंजन जी, अगर आप लेट हो गए हैं कोई बात नहीं, आप वीडियो जब ये कन्वर्ट हो जाएगा तो आप वीडियो में देख सकते हैं कि क्या हुआ है क्लास में। It's okay, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप दोबारा से क्लास को फिर से देख सकते हैं। इसमें आंसर्स आ रहे हैं, बी में भी आंसर आ रहे हैं, ए में भी आंसर आ रहे हैं। और इसको थोड़ा याद कर लीजिएगा, ये सारी चीज़ें, कुछ कुछ चीज़ें हमें याद करनी पड़ती हैं और कुछ चीज़ें समझने वाली होती हैं। डी भी आ रहा है आंसर, मिक्स आंसर है, थोड़ा सा कंफ्यूजन तो होगा इसमें। ये लास्ट ईयर एक्चुअली जो क्वेश्चंस पूछे गए थे उनमें से मैंने चूज़ किए हुए question हैं और डी भी आंसर आ रहे हैं, मिक्स्ड आंसर हैं आपके, ए भी आ रहे हैं, डी भी आ रहे हैं और कुछ लोगों ने बी भी किया है। तो इसका राइट आंसर आप लोगों को मैं बता देती हूँ, ज़्यादा लेट नहीं करेंगे। और इसका राइट आंसर जो है वो है नाइट्रोजन, ये नंबर टू। ठीक है, इसको थोड़ा याद कर लीजिए, कुछ चीज़ें टेक्निकली हमको याद भी करनी पड़ती है, जैसे मैथ्स में हम पहाड़े याद करते हैं ना, उस टाइप की कुछ चीज़ें हमको याद भी करनी पड़ेंगी, तो वो आप थोड़ा सा ध्यान में रखिए, याद करके रखिए, that is nitrogen. ठीक है, तो ये याद करने वाली बात है। आगे बढ़ते हैं। देखिए पेडागॉजिकल question भी हैं इसमें और मिक्स्ड question मैंने ऐड किए हैं। प्राथमिक स्तर पर EVS पाठ्यक्रम को शुद्ध विज्ञान के साथ-साथ सामाजिक विज्ञान अवधारणाओं को शामिल करने के लिए विकसित किया गया है। यह मुख्य रूप से किया गया है, क्यों किया गया है ये? विषय शिक्षकों की आवश्यकता को कम करना, मतलब सब्जेक्ट टीचर जो है वो कम हो जाएँगे इसलिए कि आप विज्ञान भी साथ में कर दे रहे हैं और सामाजिक विज्ञान भी साथ में पढ़ा दे रहे हैं, टीचर कम कर दिया आपने। एक शिक्षार्थी को पर्यावरण के समग्र रूप से देखने में सक्षम बनाता है, स्कूल बैग के भार को कम करता है और अध्ययन किए जाने वाले विषयों की संख्या को कम कर देता है। इसको थोड़ा ध्यान से पढ़िए, समझिए, then answer कीजिए। इसका मैंने कई बार आप लोगों को बताया है आंसर, पढ़ाते पढ़ाते कई बार इस पे हमारा डिस्कशन हुआ है।
सिक्स्थ का आंसर दो लोगों का आया है अभी तक, B number two answer. Jyoti ji का भी बी है, भावेश जी का ऑलमोस्ट बी आ रहे हैं सबके, वेरी गुड। और राइट आंसर भी बी ही है, बिल्कुल सही आंसर आप लोग कर रहे हैं, दैट्स नाइस। तो इसमें राइट आंसर है बी, क्योंकि देखिए क्या है, हम छोटे बच्चों की बात करते हैं, EVS जो है मैंने पहले भी बताया है, एक बार थोड़ा सा और क्लियर कर लेते हैं फटाफट से कि EVS में हमारा इंटीग्रेटेड सब्जेक्ट है, ये मतलब मिक्स है, इसमें इसमें एसएसटी भी आपका आ जाता है और साइंस भी आ जाता है। ये दोनों को इसलिए एक साथ पढ़ाया जाता है क्योंकि बच्चों में वो छोटे होते हैं तो इतनी समझ नहीं होती कि वो अलग-अलग से साइंस को अलग से पढ़ेंगे, एसएसटी को अलग से पढ़ेंगे, तो उनको क्या किया जाता है, पहले उसको सिंपल रूप से पढ़ाया जाता है, दोनों को मिक्स करके अपने आसपास के वातावरण से मैच करते हुए पढ़ाया जाता है और फिर धीरे-धीरे उसको आगे, जैसे कि छोटे बच्चों में साइंस एक साथ ही होता है, लेकिन जैसे ही वो बड़े क्लासेस में जाते हैं तो साइंस थ्री पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है, बायोलॉजी, आपका फिजिक्स एंड केमिस्ट्री। उसी तरह से एसएसटी को भी आप देखेंगे तो पहले तो वो एसएसटी पढ़ते हैं बच्चे, समझते हैं, और फिर वो भी डिवाइड होकर के उनको हिस्ट्री, सिविक्स और ज्योग्राफी, इस तरह से तीन पार्ट में वो डिवाइड होता है। तो ये धीरे-धीरे क्या है, सरल से वो कठिन की ओर चला जाता है, कभी भी कठिन से सरल की ओर नहीं जाएगा। ये भी एक question आता है कि जो शिक्षा का जो प्रारूप रहता है वह जटिल से कठिन की, जटिल से सरल की ओर जाता है कि सरल से जटिल की ओर जाता है। तो हमेशा ध्यान रखिएगा, सरल से वो जटिल की ओर जाएगा, क्योंकि पहले हम इजीली उस चीज़ को सीखेंगे, धीरे-धीरे उसमें जटिलताएं आती जाएंगी, तो वो उसको भी हम उम्र के साथ-साथ सीखते जाएंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट question इज, निम्नलिखित में से कौन सा सामाजिक विज्ञान के संबंध में EVS के अध्ययन का उद्देश्य नहीं है? ये भी ध्यान देंगे, नेगेटिव वाला question आ गया, ये EVS के अध्ययन का उद्देश्य नहीं है। ठीक है, यह बच्चों को मुख्य शब्दों की सही परिभाषा सीखने में सक्षम बनाना चाहिए इसमें, यह बच्चों को समाज के जिम्मेदार सदस्य के रूप में विकसित होने में सक्षम बनाना चाहिए, बच्चों को मौजूदा विचारों और प्रथाओं पर सवाल उठाने में सक्षम बनाना चाहिए, या बच्चों को सांस्कृतिक प्रथाओं, मतभेदों का सम्मान करने में सक्षम बनाना चाहिए।
याद है बहुत किस्सा बताए थे। तो जब मम्मी पापा बैठे थे तो जब सबको दिखाने के लिए थोड़ी तो डर डर के दिखाया होता है।
यह बच्चों को
किसी के पास अपना हाथ में लगता है। पापा के पीछे क्या रहता है उसके पास।
वो देखते हैं तो तब वो उनको पपीता को देखकर लगा था कि वो वो
मैंने इसका भी आप लोगों को आंसर बताया है कई बार कि बच्चों के साथ जब भी आप पढ़ाएँगे उसमें कभी भी डेफिनेशंस नहीं पढ़ाए जाते हैं, कभी भी उनको डेफिनेशंस नहीं पढ़ाया जाएगा। डेफिनेशन वो नहीं समझ पाएँगे, नहीं सुन पाएँगे, कुछ उनको समझ नहीं आएगा। यहाँ क्या लिखा हुआ है? परिभाषा, ये आप देख सकते हैं डेफिनेशन, क्योंकि वो किसी भी डेफिनेशन को समझने के लिए अभी सक्षम नहीं है। तो उद्देश्य उनको क्या है कि वो समाज के एक जिम्मेदार बने, व्यक्ति बने, है ना, जो वहाँ की प्रथाएँ हैं, अच्छे बुरे जो भी हैं, उनमें सवाल उठाने का वो सक्षम हो। और लास्ट वाला है कि बच्चों में सांस्कृतिक प्रथाओं, जो भी मतभेद हैं, उनका सम्मान करने में भी उनको सक्षम बनाता है। लेकिन यहाँ परिभाषाओं की जो बात आ रही है, ये कोई परिभाषा सीखने लायक उनकी उम्र नहीं है अभी। डेफिनेशंस कभी भी इनमें नहीं आएँगे, आप ध्यान दीजिएगा। मैंने आप लोगों को पहले भी बताया है कि जब भी डेफिनेशन की बात आएगी तो छोटे बच्चे कभी भी डेफिनेशंस नहीं समझ सकते। उनको प्रोजेक्ट दिए जाते हैं, चार्ट्स बनाइए आप, मॉडल्स बनाइए, कई तरह के असाइनमेंट्स दिए जाते हैं, लेकिन उनको कभी भी परिभाषाएँ छोटे बच्चों को आप एकदम से रटवाएँगे ना तो वो कुछ नहीं समझेंगे। तो परिभाषा जो है वो उनका उद्देश्य नहीं है परिभाषाओं को करवाने का, अभी वो परिभाषा समझने सीखने लायक नहीं हुए हैं, तो इसलिए इसका आंसर जो है वो ए होगा। थोड़ा सा कंफ्यूजन आप लोगों को लगता होगा, बट मेन चीज़ इसमें यह है कि छोटे बच्चों में कभी भी परिभाषाओं का कोई महत्व नहीं है, वो परिभाषाओं को नहीं समझ सकते हैं।
वो भी आ गए वो तो क्लास में क्रिकेट करने जाना
तो हम आगे बढ़ जाते हैं। एट्थ question है, शालिनी ने कक्षा चार के छात्रों के लिए विज्ञान केंद्र की एक फील्ड ट्रिप की योजना बनाई है। फील्ड ट्रिप मतलब घूमने कहीं जाया जाएगा, है ना, मतलब किसी भी अच्छे जगह घूमने के लिए, या तो डैम में, चिड़ियाघर में, कहीं भी एक फील्ड ट्रिप की योजना बनाई है। छात्रों को दिए गए निम्नलिखित में से कौन सा सामान्य निर्देश यात्रा के लिए अप्रासंगिक है? मतलब ये मैच नहीं करता है किसी यात्रा के लिए, एक अजीब है बात जो यात्रा के लिए मैच नहीं करती है, अप्रासंगिक। मुझे बताए बिना कहीं मत जाओ, दिन के लिए अपना पूरा स्कूल बैग ले जाएँ, डिस्प्ले पर अपनी शंकाओं के लिए प्रश्न पूछें, नोटपैड और पेन साथ में लेकर के जाएँ। ये कहाँ गए हैं? फील्ड ट्रिप के लिए गए हैं, स्कूल नहीं गए हैं, ये आप ध्यान रखिए।
एट्थ का आंसर करिए। भावेश जी का आंसर आया है बी, लखन जी का आया है बी, सोनल जी का भी बी, कुंदन जी का डी, माही जी का बी, ज्योति जी का भी बी, शाहीन जी का भी बी, यस। और राइट आंसर भी बी ही है, बिल्कुल सही आंसर किया है, बी जो है राइट आंसर है। इसको भी हम थोड़ा सा क्लियर करते हैं, कुछ एक आध लोगों ने अलग भी आंसर किया हुआ है, तो कुछ लोगों ने डी भी आंसर किया है ना। देखिए नोट पैड और पेन जरूर साथ लेके जाना होता है, ये अप्रासंगिक नहीं है, क्योंकि आप कहीं जा रहे हैं, अगर आप नोट पैड और पेन साथ में लेके जाते हैं तो वहाँ कोई खास चीज़, अगर आपको कोई खास पॉइंट लगता है तो आप उसको लिख सकते हैं अपने साथ याद रखने के लिए, उन चीज़ों को, अपनी जो भी वहाँ पे आपने सीखा समझा उसको लिखने के लिए। ये तो आपको बिल्कुल रखना है, ये बिल्कुल प्रासंगिक है, है ना। तो ये रिलेट करता है आपके वहाँ ट्रिप से। लेकिन जो बी है नंबर टू, दिन के लिए अपना पूरा स्कूल बैग लेके जाने का वहाँ क्या मतलब बनता है? आप वहाँ पे पढ़ने नहीं जा रहे हैं, आप फील्ड ट्रिप के लिए जा रहे हैं। तो ये बिल्कुल अप्रासंगिक है, क्योंकि वहाँ हम बुक कॉपी लेके क्या करेंगे, हम तो वहाँ घूमेंगे, वहाँ की चीज़ें देखेंगे। तो टीचर क्या बोलते हैं कि मुझे बताए बिना कहीं मत जाओ। <clears throat> डिस्प्ले पर अपनी शंकाओं के लिए प्रश्न पूछ सकते हैं, बिल्कुल अगर वहाँ डिस्प्ले सिस्टम है तो उस पर अपनी शंकाएं पूछ सकते हैं, और नोट पैड और पेन भी साथ में ले जा सकते हैं। तो राइट आंसर इज बी. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पक्षियों की एक विशेष प्रजाति का नाम जिसका नर पक्षी, जो नर पक्षी होता है, कई सुंदर घोंसले बनाता है और मादा पक्षी अपने अंडे देने के लिए एक घोंसला चुनती है।
किसी और की वो और की खबर थी तो हमें पता ज़्यादा थी
माही जी का आंसर आया है डी, नाइन्थ का। कुंदन जी का सी, कुछ लोगों का ए भी आ रहा है, डी भी आ रहा है। ओके, सब तरह के आंसर्स आ रहे हैं।
और इसका जो राइट आंसर है that is Weaver bird, जिसको बुनकर बुनकर पक्षी भी कहा जाता है और बया पक्षी भी कहा जाता है। बया बड़े सुंदर घोंसले बनाते हैं और ये जो है, जो नर चिड़िया होती है वही घोंसले बनाती है। देखिए सन बर्ड जो है, इसमें एक ऑप्शन है, सन बर्ड में भी जो नर पक्षी होते हैं वही घोंसला बनाते हैं, लेकिन थोड़ा सा अंतर है। अंतर ये है कि मादा पक्षी अपने अंडे देने के लिए एक घोंसला चुनती है। इसमें चुनाव जो वाली बात होती है ना, ये बुनकर पक्षी में ही होता है। तो इसका राइट आंसर जो है वो है वीवर बर्ड या बुनकर पक्षी, जिसको बया भी कहा जाता है। मैंने दोनों तीनों नाम आपको इसलिए बताए हैं कि question में कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए आपको नाम भी चेंज करके दे सकता है। बुनकर के जगह आपको बया पक्षी भी दे सकता है नाम, ठीक है। तो इंग्लिश हिंदी थोड़ा कोशिश करिए दोनों याद रखने के लिए। नेक्स्ट question में बढ़ते हैं। टेंथ question, हमारे देश के निम्नलिखित में से किस एक भाग में अधिकांश लोग अपने आँगन में टेपियोका और नारियल उगाते हैं और इनका उपयोग करके वे अपना स्वादिष्ट भोजन तैयार करते हैं? बहुत इजी है। नारियल का जिक्र आते ही हमको एक स्टेट बिल्कुल दिखाई दे जाता है। भावेश जी, ये जो पक्षी वाला आप पूछ रहे हैं, इसके लिए भी एक वीडियो हमारी बनी हुई है एनिमल वाली, तो वो एनिमल वाली सीरीज़ आप देख लीजिए, उसमें पक्षियों के बारे में, अलग-अलग घोंसलों के बारे में मैंने बताया है, उसमें आपको मिल जाएगा, ठीक है। टेंथ का ए आंसर आ रहा है और सबको बिल्कुल विजन क्लियर है, क्योंकि केरला का नाम हम लेते हैं तो हमें बहुत सारे नारियल के पेड़ हमेशा दिखाई दे जाते हैं। तो राइट आंसर है, आप सभी का आंसर राइट है और Kerala is the right answer. आगे बढ़ते हैं। एक डॉक्टर ने एक व्यक्ति को दवा के साथ रोजाना हरी पत्तेदार सब्जियाँ, आंवला और गुड़ खाने की सलाह दी है। इस व्यक्ति को धैर्य रखना चाहिए जो विकल्पों से पीड़ित है, मतलब उसको ये बीमारियाँ है, इस कारण से वो डॉक्टर ने उसको ये प्रेस्क्राइब किया है। ये सारी चीज़ें जो है मैंने आपको जो हमारा फूड चैप्टर था उसमें बताया हुआ है। एनीमिया, बुखार, मलेरिया, टाइफाइड, बहुत इजी आंसर है इसका भी। ये लास्ट ईयर पूछा जा चुका है जो question, मोस्टली question इसमें से लास्ट ईयर वाले हैं। मोस्टली आंसर ए आ रहे हैं, एक डी भी आया है।
और इसका जो राइट आंसर है वो एनीमिया है। एनीमिया मतलब खून की कमी हो जाना, ठीक है। तो जब खून की कमी हो जाती है तो हरी पत्तेदार सब्जियाँ, आंवला, गुड़, ये सभी क्या है, हीमोग्लोबिन की जो मात्रा है उसको हमारी बॉडी में बैलेंस कर देते हैं, बढ़ाते हैं, जिनके कम होती है उनके बढ़ा देते हैं। और बुखार, वायरल किसी भी तरह का फीवर हो सकता है, बैक्टीरियल है, इसके लिए गुड़ खाने की सलाह नहीं दी जाएगी, ठीक है। गुड़ जहाँ आ रहा है ये आपका रिलेटेड टू ब्लड है। और मलेरिया जो है वो आपका मच्छरों के काटने से होता है। और टाइफाइड जो है वो आपका अगर आपने खराब पानी पी लिया है उसके कारण भी टाइफाइड हो जाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर जो है वो एनीमिया होगा। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा डिफरेंट question है। ब्रोंज, आपने सुना होगा ब्रोंज, पहले ब्रोंज के बर्तन बहुत चला करते थे पुराने समय में। आपके दादाजी वगैरह से आप पूछेंगे तो वो बताएँगे कि उस समय बहुत चला करते थे। Bronze is an alloy whose main constituent are option, मतलब कांस्य एक मिश्रित धातु है जिसके मुख्य घटक कौन-कौन से होते हैं, कौन से दो आ, मिल करके जो है वो कांस्य बनता है। कांस्य मीन्स कांसा, जिसको कांसा भी कहा जाता है। माही जी का आंसर बहुत जल्दी आता है, वेरी गुड माही जी, बहुत अच्छी बात है। कुछ लोगों का सी भी आ रहा है, कुछ लोगों का बी भी आ रहा है, डी भी आ रहा है। इसमें जो राइट आंसर है वो है तांबा और टिन। कई लोगों को तांबा और जस्ता लगता है लेकिन होता नहीं है, ये कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए दिया जाता है, इसको ध्यान रखिएगा। Copper and tin is the right answer, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा क्योंकि कई लोगों को कंफ्यूजन होता है कि तांबा और जस्ता मिला के कांसा बनता है, ऐसा नहीं होता है। तांबा और टिन, तांबा की मात्रा ज़्यादा होती है, टिन की कम होती है और उसको मिला के कांसा बनता है। तो ये एक मिश्रित धातु है, ये question भी पिछले साल पूछा जा चुका है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट question पे।
थर्टीन question है, इसके बारे में मैंने आप लोग को बहुत डिटेल में पढ़ाया है, एक एक चीज़ बताई है। विश्व प्रसिद्ध पश्मीना के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। देखिए आपका इस तरह का question ज़रूर आता है, मैंने आपको पहले भी बताया है कि A B C D options तो दे देते हैं, लेकिन इसका आंसर जो है वो नीचे रहता है, उसमें से आपको एक छांटना होता है। ये जो कॉलम आपका है ये वाला, इसमें से आपको छांटना होता है, है ना, कि राइट आंसर कौन सा होगा। तो इसमें क्या सिर्फ पहला वाला ही सही है या पहला और दूसरा दोनों सही है, ऐसा आपको देखना पड़ेगा। इसको पढ़ने में थोड़ा समय लगेगा, समय लीजिए, अच्छे से पढ़ के राइट आंसर कीजिए।
F J F J H J I J.
माही जी फिर फर्स्ट हो गई हैं।
F J I J I.
Regular student जो हैं वो होने का फ़ायदा अब आपको समझ में आ रहा होगा माही जी, कि रेगुलर आपने क्लास अटेंड की है तो आपको आंसर पता चल जाता है तुरंत।